हेलो बच्चों, तो आज हम लोग देखने वाले हैं unit 4 जिसका नाम है Web Applications And Security IT 402 Class 10th। तो हम लोग इस video में मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं जो आपके इस साल 2023 के बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। नंबर 1 क्वेश्चन दिया गया है डिफाइन नेटवर्किंग। नेटवर्किंग क्या होता है? A computer network is a collection of computers and other hardware component interconnected by communication channels, cables और सैटेलाइट्स। जब कोई भी कंप्यूटर क्या होता है, किसी केबल के थ्रू या सैटेलाइट के थ्रू कनेक्ट होता है आपस में, तो उसको बोलते हैं networking. That allows sharing of resources and informations, यानी जब किसी भी कंप्यूटर्स को नेटवर्क से कनेक्ट कर दिया जाता है तब जो कंप्यूटर्स होता है या नेटवर्क होता है वह हमें अलाउ करता है किसी भी रिसोर्सेज को शेयर करने में। यानी चाहे हमें कोई भी फाइल ट्रांसफ़र करना है, ठीक है, या हमें कुछ चीज़ें ट्रांसफ़र करनी है एक जगह से दूसरे जगह या एक सिस्टम से कंप्यूटर से दूसरे सिस्टम या कंप्यूटर में, तो हम लोग आसानी से नेटवर्किंग के थ्रू कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, दिया है give any 3 advantages of networking. कह रहा है कि 3 फायदे बताइए नेटवर्किंग के। पहला फायदा है डेटा शेयरिंग। अगर हम लोग नेटवर्क यूज करते हैं तो इसके थ्रू हम लोग आसानी से डेटा को शेयर कर सकते हैं। One of the most important uses of networking is to allow the sharing of data. जैसे आप लोग क्या करते हैं, एंड्रॉयड से कोई है ना, क्या करते हैं आप व्हाट्सएप का यूज करते हैं और आसानी से कोई भी डेटा होता है उसको आप शेयर कर लेते हैं। क्यों शेयर कर लेते हैं? क्योंकि आपके पास इंटरनेट होता है, नेटवर्क होता है। फाइल ट्रांसफर्स, अब दूसरा जो फायदा है वह फाइल ट्रांसफर। किस तरह का फाइल आप ट्रांसफर कर सकते हैं? Users can send text file, spreadsheet, documents, presentation, audio file, videos file etcetera. यानी जब हमारे पास नेटवर्क होता है तो हम लोग इसका यूज करके ऑडियो फाइल को, वीडियोस फाइल को, इमेज को, पिक्चर को आसानी से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में या एक जगह से दूसरे जगह आसानी से हम लोग भेज सकते हैं। थर्ड है हार्डवेयर शेयरिंग। हार्डवेयर शेयरिंग का मतलब होता है कि हम लोग क्या कर सकते हैं, केबल का यूज करके किसी भी कंप्यूटर से दूसरे प्रिंटर में क्या कर सकते हैं, हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। यानी अगर लगभग 4 से 5 कंप्यूटर्स है और हमारे पास सिर्फ एक ही प्रिंटर है तो हम लोग आसानी से उस, अ, सिंगल प्रिंटर को सारे कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं। 4, internet access sharing. You can purchase a single internet connection and share it among other computers in a network instead of purchasing multiple internet connection for each computer. अब इंटरनेट शेयरिंग कैसे हो सकता है? अगर हम लोग एक ही क्या करते हैं, एक कनेक्शन लेते हैं इंटरनेट का, और अगर हमें उसे क्या करना है, 2 से 3 कंप्यूटर्स में उसको शेयर करना है तो हम लोग आसानी से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है explain the term packet with reference to the data transfer. Packet क्या होता है डेटा ट्रांसफर के संबंध में?
तो जब भी हम लोग कोई डेटा ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है, तो वो पैकेट के रूप में ट्रांसफ़र होता है, मतलब छोटे-छोटे टुकड़ों में ट्रांसफ़र होता है। समझ में आ गया? एग्जाम्पल समझते हैं। अगर हम कोई वीडियोस है, हम लोग क्या करते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू दूसरे किसी यूजर्स के पास व्हाट्सएप के थ्रू क्या करते हैं, सेंड कर रहे हैं, तो जो वीडियोस होता है वो छोटे-छोटे पैकेट में जाता है, ठीक है, छोटे-छोटे पार्ट में जाता है पहले, और धीरे-धीरे क्या होता है, कंप्लीट होता है हंड्रेड परसेंट। जब कंप्लीट होता है तब क्या होता है, टिक लग जाता है, मीन्स कि आपको जो फाइल है वीडियोस का वो ट्रांसफ़र हो चुका है। अगर कोई पैकेट मिसिंग हो जाता है, ठीक है, अगर आप सेंड कर रहे हो कोई फाइल और कोई एक पैकेट है मिसिंग हो जाता है उस फाइल का, तो वो क्या दिखा देता है, एरर दिखा देता है या रिसेंड का ऑप्शन शो करता है, और वो कहता है कि आप फिर से इस फाइल को रिसेंड करिए, पुनः उसको भेजिए। अब देखते हैं अच्छे से डेफिनेशन देखते हैं इसको। A piece of data, say a web page, when it is transferred over the internet, each packet is sent from computer to computer until it finds its destination. यानी जो भी डेटा होता है वो पैकेट टू पैकेट एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफर होता है। At the destinations the packets are examined, यानी जब पूरा डेटा जो होता है पहुँच जाता है जहाँ पर आप सेंड कर रहे हैं, तो लास्ट में एग्जामिन होता है, मतलब कि वो क्या होता है, प्रोसेस होता है कि हाँ जो जितने भी डेटा थे वो इस सिस्टम में आए हैं कि नहीं आए हैं। अगर वो डेटा आए रहते हैं तो वो क्या करता है, बोल देता है कि हाँ आप इसको यूज कर सकते हैं, या जो भी डेटा है वो ट्रांसफ़र कंप्लीट हो चुका है। The packets are now resemble into their original form, all this done in the seconds. यानी ये जितनी भी चीज़ें होती हैं, पैकेट्स जो ट्रांसफर होते हैं डेटा के, ये सेकेंड्स में होते हैं, मिली सेकेंड में होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, दिया है explain WiFi and its significance. So हमें इसको समझाने की जरूरत नहीं है, वाईफाई से आप वाकिफ होंगे। क्या होता है वाईफाई? वाईफाई एक काफ़ी पॉपुलर टेक्नोलॉजी है that allows an electronic device such as computer or mobile phones to exchange data wirelessly over a network. यानी ये हमें अलाउ करता है किसी एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए वायरलेसली। मतलब कि जब हम क्या करते हैं, वाईफाई का यूज करते हैं या वाईफाई नेटवर्क का यूज करते हैं, तो हमें इसमें केबल की ज़रूरत नहीं होती है। वायरलेसली हम लोग बिना वायर के हम लोग क्या होते हैं, कनेक्ट हो जाते हैं और आसानी से हम लोग एक लैपटॉप या एक हम बोल सकते हैं फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डेटा को ट्रांसफ़र आसानी से कर लेते हैं। WiFi is used where cable can not be run. यानी वाईफाई कहाँ पर यूज होता है, जहाँ पर हम लोग केबल को नहीं रन कर सकते हैं, ठीक है। वाईफाई आप लोग यूज करते होंगे, जैसे किसी का डेटा हम बोल सकते हैं ख़त्म हो जाता है यूज करते करते, तो वो क्या करते हैं, दूसरे से वाईफाई लेते हैं, हॉटस्पॉट लेते हैं, ठीक है। तो इसके थ्रू क्या करते हैं, वो आसानी से अपने डेटा को सेंड कर पाते हैं। तो वाईफाई क्या होता है, एक तरह से पॉपुलर टेक्नोलॉजी है जो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से वायरलेसली कनेक्ट होता है और ये हमें अलाउ करता है किसी भी फाइल को एक, हम बोल सकते हैं एक, हम बोल सकते हैं इसको एक मोबाइल फ़ोन है या एक लैपटॉप है, दूसरे लैपटॉप या मोबाइल फ़ोन में भेजने में ये हमें क्या करता है, हेल्प करता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है कंपेयर लैन विथ वैन, यानी लैन क्या होता है, वैन क्या होता है। सो लैन का फुल फॉर्म होता है local area network. Local area network क्या होता है? Is one which connect computer and devices in a limited geographical area. LAN क्या होता है? एक तरह का ऐसा नेटवर्क होता है जो काफ़ी कम दूरी तक फैला रहता है। कहाँ तक फैला रहता है? जैसे कोई बिल्डिंग हो गया, कोई स्कूल हो गया या कंप्यूटर लैब हो गया, यहाँ पर लैन हम बोल सकते हैं लोकल एरिया नेटवर्क का यूज किया जाता है। वाइड एरिया नेटवर्क क्या है? A wide area network is one which cover a broad area या लार्ज जियोग्राफिकल एरिया। यानी वैन क्या होता है? एक तरह से ऐसा नेटवर्क होता है जो काफ़ी दूर तक फैला रहता है, मतलब कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक ये फैला रहता है या इसका जो नेटवर्क होता है वो कनेक्शन होता है। अब इसकी एग्जांपल बोल सकते हैं, the internet is the most popular WAN, यानी जो एग्जांपल है वैन की वो है इंटरनेट। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, एक्सप्लेन द फॉलोइंग टर्म्स, यानी जितने भी टर्म्स ये दिए गए हैं इसको हमें क्या करना है, वन बाय वन करके एक्सप्लेन करना है। पहला है D S L। D S L की फुल फॉर्म होती है digital subscriber line. Digital subscriber line क्या होता है? एक तरह का ऐसा केबल होता है जो हमें इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड कराता है, ठीक है। DSL provide internet access by transmitting digital data over a wires of local telephone network. यानी जितने भी टेलीफोन नेटवर्क हैं, जैसे कि आप केबल्स वगैरह जानते होंगे, जो सड़क के किनारे क्या होता है, लोग केबल्स वगैरह क्या करते हैं, ज़मीन के नीचे आ, हम बोल सकते हैं होल करके उसको आ, डाला जाता है और वहाँ से हमें क्या मिलता है, कनेक्शंस मिलते हैं, ठीक है, हमें इंटरनेट एक्सेस मिलता है, तो उसको बोलते हैं डीएसएल। मतलब केबल के थ्रू जो हमें इंटरनेट एक्सेस मिलता है उसको बोलते हैं DSL, digital subscriber line. ISP क्या होता है? आईएसपी का फुल फॉर्म होता है internet service provider. ISP via telephone lines using a device called modem. User dial a particular number provided by the ISP and again access to the internet. अब आईएसपी क्या है? आईएसपी एक टेलीफोन हम बोल सकते हैं कि एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है जो हमें एक्सेस करवाता है इंटरनेट से। और मॉडम क्या है एक तरह का, मॉडम के थ्रू भी हम लोग क्या करते हैं, इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं आसानी से। कुछ हमें नंबर्स मिलते हैं, कुछ कोड मिलते हैं, उस कोड को हम लोग डायल करते हैं और हमारा जो हम क्या होते हैं, इंटरनेट से कनेक्ट हो जाते हैं। सी देखते हैं मॉडम। मॉडम क्या होता है? A modem is a device that convert digital computer signal into a form analogue signal. Modem क्या होता है? एक तरह का डिवाइस होता है जो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है और हमें इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड कराता है। डब्ल्यू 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 क्या होता है? डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म होता है world wide web. Common, commonly known as the web, is a system of interlinked hypertext document accessed via the internet. With a web browser, one can view web pages that may contain text. यानी डब्ल्यू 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 क्या है, एक तरह का एक ऐसा इंटरलिंक्ड हाइपरटेक्स्ट डॉक्यूमेंट है जो हमें मतलब हेल्प करता है वेब पेज जो होते हैं ना, वेबसाइट पर हमें वीडियोस शो करने में, टेक्स्ट हम बोल सकते हैं इमेजेस को शो करने में ये हमें हेल्प करता है वर्ल्ड वाइड वेब।
लैन, लैन हम लोगों ने पहले ही देख लिया लोकल एरिया नेटवर्क क्या होता है। लोकल एरिया नेटवर्क क्या होता है, काफ़ी कम दूरी तक फैला रहता है नेटवर्क, जैसे कोई लैब हो गया, कोई स्कूल हो गया, इन सारे जगहों पे। मैन क्या होता है, metropolitan area network. Metropolitan area network क्या होता है, connect computer within a city और more than two city like companies. यानी अगर एक सिटी, पूरी जो सिटी है उतनी दूरी तक क्या हो गया है, ये नेटवर्क फैला हुआ है, तो इसको बोलते हैं MAN, metropolitan area network. WAN क्या है, वैन इंटरनेट का एग्जांपल है, मैंने पहले ही बता दिया आपको। पी टू पी क्या होता है, peer to peer network in which all the computers have an equal status are called peer to peer network. यानी ऐसा नेटवर्क जिसके कंप्यूटर के पास इक्वल स्टेटस हो, जितने भी कंप्यूटर्स हैं उतने क्या हैं, सीपीयू हैं, तो उसको बोलते हैं peer to peer network. Seven है explain P to P architecture and how it is different from client server architecture. कहा जा रहा है पीयर टू पीयर आर्किटेक्चर को एक्सप्लेन करिए और ये क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर से किस, कितना मतलब डिफरेंस है इसमें। So network in which all the computers have an equal status are called peer to peer network. मैंने पहले ही बता दिया आप लोगों को कि जो भी कंप्यूटर्स क्या होते हैं जिनके पास इक्वल स्टेटस हो, मतलब जितने लैपटॉप हैं या सॉरी जितने डेस्कटॉप हैं उतने सीपीयू हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं peer to peer network. Client server architecture क्या होता है, network in which certain computers have a special dedicated task providing services to other computers in the networks are called client server network. Client server network क्या होता है, जो, अ, क्लाइंट होते हैं वो क्या करते हैं, सर्वर को कुछ काम देते हैं और वो सर्वर क्या करता है, इनके काम को कंप्लीट करके हमें देता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं client server architecture. The computers which provide services are called servers. यानी अगर कोई भी कंप्यूटर्स है जो हमें सर्विस को प्रोवाइड कराता है वो कहलाता है servers. And the ones that uses this services are called clients. और जो उस सर्विस को यूज करता है सर्वर के द्वारा दिया गया काम को, उसको बोलते हैं क्लाइंट। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, list any five application based instant messaging software. Instant messaging software का होता है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसके थ्रू या इसका यूज करिए आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, किसी भी मैसेज को भेज सकते हो, मतलब कि सेकेंड में आप मतलब बहुत ही कम टाइम में मैसेज को सेंड कर सकते हो। पहला है गूगल टॉक, दूसरा है मैसेंजर, तीसरा जो एप्लीकेशन है इंस्टेंट मैसेजिंग का वो है स्काइप, फोर्थ है Windows live messenger and Rediff ball. ये इतने इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर जिसका यूज करके आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, किसी दूसरे यूजर्स के पास तुरंत सेकेंड में, सेकेंड से कम भी टाइम में आप मैसेज को सेंड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है, list any three web based instant messaging application.
यानी ये वेब बेस्ड, वेब बेस्ड का मतलब कि वेबसाइट पे जाके आपको ये काम करना होगा। जैसे कि मीबो हो गया, Yahoo Messenger for the web, MSN web messenger हो गया, ईमो हो गया। ये क्या है? Web based instant messaging application, जिसका यूज करके आपको क्या कर सकते हैं, वेबसाइट पे जाके इनको आप ओपन करेंगे वेबसाइट पे जाके और वहाँ से आप इनकी, आ, हम बोल सकते हैं यूज कर सकते हैं इनको। क्वेश्चन टेन है, what do you mean by instant messages. Instant messages का मतलब क्या होता है? एन इंस्टेंट मैसेजिंग सर्विसेज या service that provide both text and voice communication developed by Google Inc. यानी इंस्टेंट मैसेजिंग सर्विसेज क्या होता है, वो प्रोवाइड कराता है टेक्स्ट या वॉइस मैसेजेस को आप सेंड कर सकते हो। यानी जब इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर आप यूज करते हो तो इसका यूज करके क्या कर सकते हो, आप किसी भी टेक्स्ट को टाइप करके सेंड कर सकते हो या वॉइस को रिकॉर्ड करके सेंड कर सकते हो किसी दूसरे के पास। Google Talk can also be used for making videos call and to view update from Gmail mailbox. Google Talk क्या है, ये भी एक इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर है जिसका यूज करके आप वीडियो कॉल भी कर सकते हैं और जीमेल का जो मेल, जीमेल का जो मेल बॉक्स है उसको चेक कर, कर सकते हैं। Google Talk is also free and is available as application based user needed to download and install Google Talk application to their desktop. Google Talk क्या है, एक ऐसा एप्लीकेशन है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये अवेलेबल है आपकी मतलब वेबसाइट पर जाकर आप यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, give any three key features of instant messaging. Instant messaging का तीन फीचर बताइए। पहला है text messages can be sent to one और मोर पर्सन्स, यानी अगर हम लोग इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं तो इसका यूज करके हम लोग टेक्स्ट मैसेज को सेंड कर सकते हैं एक या दो से अधिक लोगों के पास। सेकेंड है audio calling and conferencing, audio call भी कर सकते हैं आप इसका यूज करके, इंस्टेंट मैसेजिंग का यूज करके, एंड वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं और फाइल ट्रांसफर भी कर सकते हैं। ये सारी सर्विसेज हो सकती है। अब मैसेज हिस्ट्री भी देख सकते हैं कितने लोगों ने क्या मैसेजेस भेजे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, state any three rules and etiquette to be followed while chatting on internet. अगर आप किसी दूसरे से चैट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं इंटरनेट पे, तो क्या ऐसे थ्री रूल्स या एटिकेट होनी चाहिए हमारे पास। पहला है message should be short and to the point. अगर आप किसी अनजान से, अननोन पर्सन से बात कर रहे हैं तो सबसे पहले जो अच्छा, सबसे अच्छा जो एटिकेट है, शिष्टाचार है, बात करने का अच्छा तरीका है, वो है कि आपको जो मैसेज होना चाहिए वो काफ़ी शॉर्ट होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। Always introduce yourself by the name. जब भी आप बात कर रहे हैं दूसरे इंसान से तो सबसे पहले अपने नेम को आप क्या करेंगे, इंट्रोड्यूस करेंगे अगले पर्सन को। थर्ड है always ask if the other person has a time to chat first. और आपको पूछना है अगले इंसान से जिससे आप चैट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, कि उनके पास टाइम है कि नहीं है बात करने के लिए।
नेक्स्ट है in a business environment know exactly what you want to discuss. अगर आप बिजनेस से रिलेटेड चीज़ें आप बात करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। एंड नेक्स्ट है टाइपिंग और messages in upper case is extremely rude. अगर आप कोई भी मैसेजेस है और वो अपर केस में क्या कर रहे हैं, कैपिटल लेटर में आप टाइप कर रहे हैं, तो ये काफ़ी रूड मतलब काफ़ी बुरा माना गया है। आपको कभी भी कैपिटल लेटर में मैसेज को टाइप नहीं करने हैं, ठीक है। It is considered shouting and very, इसको कंसिडर्ड मतलब माना जाता है कि आप उस पर चिल्ला रहे हैं। अगर आप हैं दिया है what is a blog, explain its use. Blog क्या होता है और इसके यूजेस क्या होते हैं। A blog is a discussion style site used by non technical और technical users for creating personal web pages. यानी ब्लॉग क्या होता है, एक तरह का डिस्कशन साइट है या वेबसाइट है जहां पर लोग क्या करते हैं, अपना व्यू देते हैं, ठीक है, या अपना पर्सनल, अ, चीज़ें शेयर करते हैं। पर्सनल लाइफ स्टाइल हो गया, किसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं, किसी टेक्नोलॉजी के बारे में बता रहे हैं, कुछ ना कुछ डिस्कशन होता है, ठीक है, ब्लॉग पर, मतलब उसको बोलते हैं web page. Blogs are similar to an online personal diary and simple to use. Blog क्या है, काफ़ी सिमिलर है, काफ़ी सिंपल है, ऑनलाइन पर्सनल डायरी की तरह है। वहाँ पर अपने लोग व्यूज़ देते हैं, कुछ सिखाना होता है और या किसी चीज़ के बारे में डिस्कस करना होता है या बताना होता है, तो वहाँ पर लोग बताते हैं। You can also use offline blog software to create content first and later publish the content when it an active internet connection is available. कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ऑफलाइन क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, ब्लॉग को लिखते हैं। जब इनके पास इंटरनेट कनेक्शन आ जाता है या इंटरनेट कनेक्शन अवेलेबल हो जाता है तब उसको पोस्ट कर देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 है, list any 5 website that provide blog services. 5 ऐसे वेबसाइट का नाम बताइए जो ब्लॉग सर्विस को प्रोवाइड कराता है। पहला है वर्डप्रेस डॉट कॉम, दूसरा है ब्लॉगर डॉट कॉम, तीसरा है ब्लॉग डॉट कॉम एंड चौथा है Weebly dot com and fifth and last है ब्लॉगसम डॉट कॉम। ये पांचों जो वेबसाइट है यहाँ पे जाकर अपना खुद का ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। क्वेश्चन 15 है, difference between web page and website. ये कह रहा है कि वेब पेज क्या होता है और वेबसाइट क्या होता है। सो देखते हैं वेबसाइट पहला देखते हैं। Website is a collection of web pages which contain the information in the form of text, images, animations, videos, sound. यानी वेबसाइट क्या होता है, कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस होता है जो कि कंटेन करता है। यानी वहां पे क्या होता है, वेबसाइट पे टेक्स्ट, अ, जो भी इंफॉर्मेशन होता है टेक्स्ट, टेक्स्ट, अ, टेक्स्ट के फॉर्म में भी हो सकते हैं, इमेज के फॉर्म में हो सकते हैं, एनिमेशंस, वीडियोस और साउंड के फॉर्म में, मतलब कि वेबसाइट पे वो मौजूद हो सकते हैं। क्वेश्चन 16 है, सॉरी वेब पेज देखते हैं क्या होता है। Web pages are the web based document और page which contain the information in the form of text, image, video etcetera. और वेब पेज क्या होता है, एक तरह का ये भी डॉक्यूमेंट है जो टेक्स्ट, इमेज, वीडियोज वगैरह कंटेन्स करता है या वहां पे मौजूद होता है।
क्वेश्चन 16 है, what do you mean by publishing a post. Publishing a post का मतलब क्या होता है? Publishing the post means when we finish the writing of content in the blog, after checking the whole content we can now publish that content online. Publishing a post का मतलब कि जब आप कोई ब्लॉग लिख रहे हैं और आपने पूरी तरह से उसको कंप्लीट कर लिया लिख के, और उसको क्या करते हैं आप करना चाह रहे हैं, उसको ऑनलाइन पोस्ट करना चाह रहे हैं ताकि सारे जितने भी पब्लिक है उसको देख सके, तो उसको बोलते हैं पब्लिशिंग अ पोस्ट। क्वेश्चन 17 है, list any 5 offline blog editor. ये कह रहा है कि कुछ मतलब 5 ऑफलाइन एंड तीसरा है ब्लॉग डिस्क। ये क्या है, एक ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो ऑफलाइन ब्लॉग को एडिट कर सकते हैं। क्वेश्चन 18 है, explain the purpose of online transactions. यानी क्या पर्पज है ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस का। तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का मतलब समझ रहे होंगे कि transferring of the money online. जब हम लोग पैसे को क्या करते हैं, ठीक है, जो रुपए पैसे होते हैं उसको हम लोग इंटरनेट के थ्रू या ऑनलाइन क्या करते हैं, ट्रांजैक्शंस करते हैं एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, उसको बोलते हैं online transaction. Online transactions have made transactions very convenient and simplified that workflow in many form in the businesses. Online transactions deal with the transfer of money over the internet. यानी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन क्या होता है, transfer of money over the internet. जब हम लोग किसी भी रुपए पैसे को ट्रांसफर करते हैं इंटरनेट पर, ठीक है, इंटरनेट का यूज करके एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट, तो उसको बोलते हैं transactions. Revolutions in the electronic media has made transaction handle easy. और ये जो ट्रांजैक्शन है, ठीक है, काफ़ी ईजी हो गया है ऑनलाइन, क्योंकि काफ़ी सिक्योर होता है और इसमें टाइम नहीं लगता और हमें बैंक में भी नहीं जाना पड़ता, हमें बैंक में लाइन भी नहीं लगाना पड़ता। हम लोग क्या करते हैं, सीधे अपने मोबाइल से ऐप डाउनलोड करते हैं, फ़ोन पे या गूगल पे, डायरेक्टली हम लोग क्या होते हैं, लॉगिन हो जाते हैं अपने अकाउंट से और वहाँ से दूसरे जि-, जिस, जिसे भी हमें भेजना हो उसका अकाउंट डिटेल्स होता है और हम लोग उस अकाउंट, अकाउंट डिटेल्स पे क्या करते हैं, सेकेंड में भी पैसे सेंड कर सकते हैं। क्वेश्चन 19 है, list any 5 website that allow online transaction. 5 ऐसे वेबसाइट का नाम बताइए, पूछा जा रहा है कि जिसपे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन संभव है या किया जाता है। पहला है I R C T C. ये क्या है, I R C T C an online portal for booking flight and train tickets. ये एक ऐसा हम बोल सकते हैं ऑनलाइन, अ, पोर्टल है जहां पर ट्रांजैक्शन होता है, जहां पर लोग क्या करते हैं, फ्लाइट का और ट्रेन का टिकट बुक करते हैं। फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट हमें बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता होगा कि लोग यहाँ पर प्रोडक्ट को बाई करते हैं और उसको क्या करते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं। ईबे क्या होता है, an online portal for buying and selling goods. यहाँ पे ईबे क्या होता है, लोग, अ, सामान को बेचते हैं और ख़रीदते हैं, ठीक है, और वहाँ पर ट्रांजैक्शन करते हैं ऑनलाइन। नेक्स्ट है red bus, an online portal for booking bus tickets. अगर आप बस टिकट्स को बुक करना चाहते हैं ऑनलाइन, ठीक है, तो वो रेड बस के थ्रू आप बुक कर सकते हैं। क्वेश्चन 20 है, list any 3 payment tools to use online transactions. 3 ऐसे टूल्स का नाम बताइए जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के हम लोग यूज करते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में यूज करते हैं। पहला है डेबिट कार्ड, दूसरा है क्रेडिट कार्ड और तीसरा है पेटीएम। इन तीनों टूल्स का यूज करते हैं हम लोग ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में।
क्वेश्चन 21 है, give any two benefit of online transaction. दो फायदे बताइए ऑनलाइन ट्रांजेक्शन का। पहला है कि ऑटोमेटिक होता है, ठीक है, एंड दूसरा है फास्ट ट्रांजेक्शन स्पीड, और ये काफ़ी फास्ट होता है, काफ़ी कम टाइम में हम लोग पैसे को ट्रांसफ़र कर पाते हैं। लो रिस्क ऑफ थेफ्ट, और ये चोरी होने का बहुत ही कम रिस्क होता है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन में। क्वेश्चन 22 है, explain the purpose of internet security. Internet security का पर्पज बताइए क्या होता है। Internet security is a branch of computer security specifically related to the internet. ये क्या होता है, इंटरनेट सिक्योरिटी क्या होता है, एक तरह के कंप्यूटर सिक्योरिटी से रिलेटेड चीज़ें हैं। Obtain involving browser security but also network security. ये हमें ब्राउजर सिक्योरिटी और नेटवर्क सिक्योरिटी दोनों प्रोवाइड कराता है। It its objective to establish rules and measures to use against attack over the internet. यानी इंटरनेट सिक्योरिटी का कब यूज होता है, ये हमें बचाता है लोगों से जो क्या कर सकते हैं, हमारे खिलाफ अटैक करते हैं, जब वायरसेस वगैरह यूज करते हैं या कोई हैकर्स वगैरह होते हैं वो होते हैं, हम हमें क्या करते हैं, हमारे डेटा को क्या करते हैं, मतलब कि रिवील करने की कोशिश करते हैं या हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं इंटरनेट के थ्रू, नेटवर्क के थ्रू। तो ये हमें इंटरनेट सिक्योरिटी जो है वो हमें बचाता है, ठीक है। और ये हमें क्या करता है, रूल्स और कायदे सिखाता है कि हमें इंटरनेट पर किस तरह से काम करना चाहिए और हमें इंटरनेट का किस तरह से यूज करना चाहिए, किस तरह से हमें फ्रॉड से बचकर रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 23 है, explain any 5 tips to manage strong password. अगर आप पासवर्ड को क्रिएट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप क्या करना चाहिए, करना चाहिए आपको, keep the length of password at least 12 to 14 characters. सबसे पहले अगर आप पासवर्ड क्रिएट कर रहे हैं तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट कर रहे हैं तो 12 से 14 कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होना चाहिए। Avoid keeping password based on repetitions, और अगर आप पासवर्ड को क्रिएट कर रहे हैं तो बार बार उसको रिपीट ना करें, कुछ अलग हम बोल सकते हैं कैरेक्टर्स को, स्पेशल कैरेक्टर्स को या नंबर्स को इंटर करें। Including numbers, symbols in password, आपको यूज करना है किसको, नंबर्स को भी और सिंबल्स को भी पासवर्ड क्रिएट करते समय, ताकि आपका जो पासवर्ड है कोई दूसरा मतलब कि याद ना कर सके या कोई दूसरा उसको चुरा ना सके। Use capital and lower case letters, और हमें कैपिटल लेटर और लोअर केस लेटर भी यूज करना चाहिए हमारे पासवर्ड में। Avoid using the same password for multiple sites और पर्पजेस। हमें अगर हम बार बार कोई पासवर्ड है उसको यूज कर रहे हैं डिफरेंट साइट्स पर, तो वो उस तरह का हमें सेम पासवर्ड कभी भी क्रिएट नहीं करना चाहिए। Avoid using something that the public और workmates know you strongly like और डिसलाइक, यानी ऐसी चीज़ें, यानी उस तरह के हमें पासवर्ड नहीं, अ, क्रिएट करना चाहिए जो हमारे फ्रेंड वगैरह जानते हो कि हाँ इसको ये चीज़ें पसंद है और ये चीज़ें पसंद नहीं है। Use random password generators if possible. Random password generators क्या है, एक तरह का टूल्स है जिसका यूज करके आप एक अलग पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखिए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पर यू वन वी एक्स और इस तरह का सिम्बल्स वगैरह है। तो इस तरह के जो पासवर्ड होते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। अगर आपने इस तरह का पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं तो कोई भी आपको दिक्कत नहीं पहुंचा सकता है। क्वेश्चन 24 है, explain the term evacuation policy. Evacuation policy क्या होता है? Every organisation must have an evacuation policy. यानी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, बड़ी जो संस्था होती है उसके पास इवैक्यूएशन पॉलिसी होती है। इवैक्यूएशन पॉलिसी मीन्स कि अगर कोई इमरजेंसी हो जाती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन में, मतलब जैसे कि कोई आग लग गया या कुछ किसी इंसान को कुछ हो गया, तो किस तरह से उस ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन को खा-, खाली कराना है, ठीक है, इसको बोलते हैं evacuation policy. All the team leaders are responsible for informing about the policy of their employees about it. यानी जितने भी टीम लीडर्स होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के, वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं इवैक्यूएशन पॉलिसी के बारे में। उनको बताना होता है हर एक एम्प्लॉय को, ठीक है, वहाँ का रूल्स, मतलब अगर कुछ इमरजेंसी हो जाती है तो हमें किस तरह बचना है, या जो भी एम्प्लॉय हैं हमें किस तरह से भागना है, या इमरजेंसी एग्जिट कहाँ है, तो ये सारी चीज़ें इवैक्यूएशन पॉलिसी में आती है। क्वेश्चन नंबर 25 है, what do you mean by occupational hazards. Occupational hazard का मतलब है कि अगर आप कुछ काम कर रहे हैं किसी इंडस्ट्री में, कंपनी में, और आपको वहाँ पर कुछ दिक्कतें हो जाती हैं, या आप कुछ काम कर रहे हैं वहाँ पर चोट लग जाती है आपको, कोई केमिकल्स का काम है, आपको दिक्कत हो जाता है, तो उसको बोलते हैं ऑक्यूपेशनल हैजर्ड। मतलब कि आपको काम करते हुए कहीं चोट लग जाती है तो ये इसमें आ जाएगा, ऑक्यूपेशनल हैजर्ड में आ जाएगा। An occupational hazard is the illness one may acquire due to his occupation, like people working in a chemical factory and may get affected due to the presence of certain chemicals. अगर कोई इंसान है जो केमिकल फैक्ट्री में काम कर रहा है और उसको दिक्कत हो गई, अफेक्ट हो गया उस केमिकल से, तो उसको बोलते हैं occupational hazards. Question 26 and last है इस unit का, वो है list any 3 types of occupational hazard. आपको 3 टाइप्स के ऑक्यूपेशनल हैजर्ड्स बताने हैं। पहला है फिजिकल हैजर्ड्स। फिजिकल हैजर्ड्स मतलब कि आपको चोट लग सकती है। केमिकल हैजर्ड्स मतलब जो कोई केमिकल है उससे आप अफेक्ट हो जाते हो। बायोलॉजिकल हैजर्ड्स मीन्स कि आपके बॉडी में कुछ हो जाती है। बिहेवियरल हैजर्ड्स मतलब कोई आपको परेशान कर रहा है। या रेडियोलॉजिकल हैजर्ड्स मीन्स कि कोई, अ, अ, मतलब रेडिएशन वगैरह है, इससे आपको दिक्कत होती है। एग्रोनॉमिकल हैजर्ड्स, ये सारे क्या हैं, ये ऑक्यूपेशनल हैजर्ड्स के टाइप्स हैं। सो आई होप आपके वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा CBSE BOARD 2023 में। So best of luck all of you, have a good time, have a good exam, thank you.